2024 में आईएएस बनना चाहते हो? तैयारी स्टार्ट कर दी है, लेकिन पहले ये तो बताओ कि आप यूपीएससी वर्दी हो भी कि नहीं, प्रिपरेशन सही डायरेक्शन में चल रही है कि नहीं चल रही है, ये कैसे पता लगेगा? भाई सबका तो चाचा मामा पापा आईएएस आईपीएस तो होते नहीं है। तो all India smash scholarship test for 2024 attempt करो, आपको अप टू 100% स्कॉलरशिप मिल सकती है हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम में। लेकिन उससे भी ज्यादा बड़ी बात, रजिस्टर करते ही आपको 10,000 का माल, 10,000 का स्टडी मटेरियल, लेक्चर और इसके साथ हमारे रैंकर के साथ एक वन टू वन सेशन जहां आप अपनी प्रॉब्लम्स, अपनी स्ट्रेटजी डिस्कस कर सकते हैं, ये सब मिलेगा। तो दिए हुए लिंक पे रजिस्टर करिए तुरंत।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर ज्योति यादव है and I am an IPS officer of 2019 batch Punjab cadre. मैं आज आप लोगों के साथ में कैडर पॉलिसी जो है उससे रिलेटेड एक डिस्कशन करना चाहती हूँ, ताकि जो आपके क्वेरीज होते हैं कैडर प्रेफरेंसेस भरने के टाइम पे और uh, जो क्वेरीज होते हैं कि कौन सा कैडर भरना चाहिए और चेंजेस अगर कैडर में कभी हो सकते हैं तो वो कैसे कैसे हो सकते हैं, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड मेरा ये डिस्कशन आज रहेगा। तो सबसे पहले कि जो कैडर पॉलिसी है उसके ऊपर तो 2017 ऑनवर्ड्स, 18 जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें 2017 ऑनवर्ड्स सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी कैडर पॉलिसी में कुछ चेंजेस करे थे। पहले आ, सारे के सारे जितने भी स्टेट कैडर्स होते हैं उनकी प्रेफरेंसेस 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके देनी होती थी, बट क्योंकि उसमें कुछ इश्यूज थे जिसकी वजह से कुछ पर्टिकुलर कैडर्स के अंदर डेफिशिएंसीज थी और एक जो all India nature of this service है जो कि आईएएस, आईपीएस, आईएफएस तीन ऑल इंडिया सर्विसेज हैं, जो ऑल इंडिया uh, जो नेचर है ऑफ द सर्विस वो कहीं ना कहीं अफेक्ट हो रहा था। तो उसको ध्यान में रखते हुए एक नेशनल uh, इंटीग्रेशन का एक जो main logic behind the cadre होता है उस uh, को ध्यान में रखते गवर्नमेंट ने चेंजेस करे थे। तो इस कैडर पॉलिसी के अंदर क्या किया गया कि जो पूरा देश है उसको पांच जोन्स के अंदर डिवाइड कर दिया गया, जोन 1 2 3 4 5। जोन 1 के अंदर मोस्टली नॉर्थ इंडियन कैडर्स आते हैं, जिसमें कि यूटी कैडर्स, एगमुट जिसको कहते हैं, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड, पहले जम्मू कश्मीर होता था, अभी अभी वो यूटी का पार्ट हो गया। तो ये सारे के सारे कैडर्स आते हैं। उसके बाद में जोन 2 जो है, जोन 2 के अंदर हमारे यूपी, बिहार, झारखंड और उड़ीसा आते हैं। जोन 3 के अंदर गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ आते हैं। जोन 4 के अंदर वेस्ट बंगाल, सिक्किम और नॉर्थ ईस्टर्न कार्डर्स आते हैं, आसाम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर एट्सेट्रा। और जोन फाइव के अंदर मोस्टली साउथ इंडियन स्टेट्स आते हैं, जिसमें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, केरला, तमिलनाडु, ये सारे के सारे आते हैं। तो ऐसे पांच जोन्स के अंदर देश को डिवाइड किया गया फॉर कैडर प्रेफरेंसेस। इसके अंदर आपको जब आप कैडर प्रेफरेंसेस अपने भरते हैं तो डैफ टू आता है after the mains exam, before the interview process. आपको उसके अंदर अपने cadre preferences along with your service preferences भरने होते हैं। तो आपका जब आप भरते हैं तो ये कैसे भरना होता है कि आप अपना first preference for all the zones देते हैं। तो सारे जोन्स में, जैसे जोन वन टू थ्री फोर में अपना first preference of a state cadre आप भरते हैं। उसके बाद में जब आपके पांचों जोन में एक एक प्रेफरेंस हो जाता है तो आपकी second preference for all the zones होता है। ऐसे लाइकवाइज तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसे करके आप सारे के सारे स्टेट कार्डर्स में अपनी प्रेफरेंसेस देते हैं। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि आप अपनी कोई प्रेफरेंस ना दें, तो आपका नो प्रेफरेंसेस भी हो जाते हैं, जिसमें कि आपको फिर जब सबको अपनी प्रेफरेंसेस के हिसाब से कार्डर्स मिल जाते हैं, एंड में as per the alphabetical order जो भी आपको मिलेगा as per your rank and availability and category everything, उसके बाद में जो आपको मिलेगा वो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आपको मिल जाएगा। तो ये होता है। तीसरी चीज़ होती है कि आप हो सकता है कि आप अपनी फर्स्ट और सेकंड ही प्रेफरेंस दें या कोई भी दें, हो सकता है आप सिर्फ एक ही जगह में अपनी प्रेफरेंस दें, उसके अलावा आपका फिर नो प्रेफरेंस होता है। तो आप जब वन टू थ्री फोर ऐसे नंबर्स डाल रहे हैं, the moment you put in zero as in no preference, उसके बाद के जितने भी कार्डर्स बच जाते हैं वो सारे आपके फिर नो प्रेफरेंस में आ जाते हैं। तो ये इस तरीके से एक सिस्टम बनाया गया है जिसमें कि आप आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से ट्राई है कि जितना हो सकता है ये all India services all India ही रहे। एज सच इसमें आ, अपने नेबरिंग स्टेट वाला एक प्रेफरेंस ना हो करके आप अपना हर जोन में से प्रेफरेंसेस देते जाएं ताकि एक all India nature of the service maintain रहे। आ, उसके बाद में होता है कि आपको अलॉटमेंट कैसे होता है। आप थोड़ा जैसे कुछ कैलकुलेशंस वगैरह लोग कर पाते हैं, वो कैसे करते हैं। तो एक होता है कि पास्ट प्रीवियस ईयर में जो वैकेंसी आई है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, तो वैकेंसी का आप एक बारी रीड कर सकते हैं अच्छे से कि आ, कहाँ पे वैकेंसी रही है और नेक्स्ट ईयर कहाँ पे वैकेंसी आने के अंदेशा है। एक तो वैकेंसीज आप देख सकते हैं, थोड़ा सा मोटा मोटा आइडिया लगा सकते हैं। दूसरा इसके अंदर होता है इनसाइडर आउटसाइडर। इनसाइडर कौन होता है कि आपका एक होम स्टेट है, आप वहाँ के इनसाइडर हो जाते हो, तो आप एक किसी एक स्टेट को अपना होम स्टेट भरते हो फॉर्म के अंदर, अगर आप उसका प्रेफरेंस देते हो तो आपका वो इनसाइडर कोटा के अंदर हो जाता है। बाकी स्टेट्स के अंदर फिर आप आउटसाइडर कोटा के अंदर आते हैं। तीसरी चीज़ इसके अंदर आती है कैटेगरी वाला। तो इसके अंदर जनरल ईडब्ल्यूएस का शायद कार्डर्स के अंदर नहीं है, I am not sure. उसके बाद ओबीसी, एससी, एसटी, ये सारे से कैटेगरी वाला भी आ, उसके अंदर वैकेंसीज होती हैं। तो as per these vacancies and insider outsider quota vacancies decide होती हैं ऑफ the cadres, ठीक है। इसके बाद में आप डिसाइड कैसे करें कि कौन सा कैडर भरना है, तो देखिए ये बड़ा पर्सनल सा हो जाता है। फर्स्ट चीज़ कि आ, कुछ लोग होते हैं कि अपने होम स्टेट को अपना फर्स्ट प्रेफरेंस पे रखते हैं, कुछ लोग नहीं रखते हैं। कुछ लोगों को लगता है कि आप अपने होम में जब रहते हैं तो आपके ऊपर लिमिटेशन ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि जो आपके रिश्तेदार अभी तक नहीं भी थे वो रिश्तेदार बड़े सारे आ जाते हैं और आपको हो सकता है कि आपके पास इस तरीके के रिक्वेस्ट ज़्यादा हैं काम से रिलेटेड। तो कुछ लोग होते हैं कि होम स्टेट को नहीं भी डालते हैं, लेकिन क्योंकि आप वहाँ पे पले बड़े हो, आपको वहाँ का कल्चर ज़्यादा अच्छे से पता होता है, तो मेजॉरिटी प्रेफर भी करते हैं कि अपने होम कैडर को एज the first preference डालते हैं। तो ये आपका होम कैडर वाला हो जाता है। दूसरा, प्रेफरेंसेस आप कैसे भरें, तो आप स्टेट्स को इस तरीके से स्टडी कीजिए कि वहाँ के प्रॉब्लम्स क्या हैं, कि और कभी भी सेम आईएएस और IPS के लिए सेम कैडर नहीं होता, मतलब प्रेफरेंस वाइज, क्योंकि जो पुलिसिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं एडमिनिस्ट्रेशन के वो चैलेंजेस नहीं हो सकते। जैसे फॉर एग्जांपल हरियाणा जैसे हो गया, I come from Haryana, तो जैसे हरियाणा हो गया, Haryana is a developed state, तो वहाँ पे डेवलपमेंट के अलग चीज़ें हैं, चैलेंजेस एज सच नहीं, क्योंकि वहाँ पे पॉवर्टी इतनी ज़्यादा नहीं है, तो वहाँ पे different kind of policies government की लागू होती हैं जो रेलेवेंट हो जाती है। जैसे हो सकता है कि स्मार्ट सिटी वाला कॉन्सेप्ट इन वाले स्टेट्स के लिए ज़्यादा हो जाता है, तो वहाँ पे टेक्नोलॉजी, स्मार्ट सिटी वाले ये वाले पॉलिसी ज़्यादा वर्क कर रहे होंगे। इन्वेस्टमेंट समिट जैसे अभी चल रहा था, तो इंडस्ट्रीज से रिलेटेड वाले ज़्यादा हो जाएंगे, ये वाले रहेंगे। uh, लेकिन हो सकता है कि किसी स्टेट में जहाँ पे पॉवर्टी का फिगर थोड़ा ज़्यादा है, तो वहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना या ऐसे वाले जो पॉलिसीज़ हैं, प्रोग्राम्स हैं, उनका ज़्यादा रेलेवेंस हो जाता है। तो वहाँ पे तो वो आप जब आप आईएएस के लिए भर रहे होते हो तो, तो आप वो देखिए कि आपका इंक्लिनेशन किस चीज़ में है, कि क्या आप डेवलपमेंट रिलेटेड वर्क में ज़्यादा मन करता है आपका, आप ज़्यादा इंक्लाइंड है, या फिर आप टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस में ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप आईएएस और आई आईएएस वाले अपने कार्डर्स में आप uh, अपना प्रेफरेंसेस डाल सकते हैं। लाइकवाइज फॉर IPS, IPS के लिए आप क्या देख सकते हैं कि आप वहाँ पे पुलिस का कितना ज़्यादा मतलब इंडिपेंडेंस आपको न्यूज़ के थ्रू पता चल जाता है कि पुलिस का वर्किंग इंडिपेंडेंट है कि नहीं है, एक तो ये वाला आप देख सकते हैं। दूसरा कि प्रॉब्लम्स वहाँ पे पुलिसिंग रिलेटेड क्या हो सकते हैं, तो जैसे जो नक्सल अफेक्टेड जो स्टेट्स हैं वहाँ पे डिफरेंट काइंड ऑफ पुलिसिंग होता है, तो वो आप अगर आपको उसमें काम करने का मन है, उस तरीके के चैलेंजेस आपको पुश देते हैं, मोटिवेट करते हैं, तो आप उनको हायर प्रेफरेंस पे रख सकते हैं। और जो ऐसे प्रॉब्लम वाले स्टेट्स होते हैं वहाँ पे गवर्नमेंट का भी थोड़ा सा से उस तरीके से होता है कि आपको वर्क वाइज इंडिपेंडेंस ज़्यादा मिलती है, क्योंकि government also wants to stop these issues, उनको कर्ब करने का गवर्नमेंट के भी पॉलिसीज़ हैं, तो वहाँ पे आपको इंडिपेंडेंस भी ज़्यादा मिल जाती है, वर्क वाइज सेटिस्फैक्शन हो सकता है ज़्यादा मिल जाता हो, और काम करने में हो सकता है आप ज़्यादा मोटिवेटेड फील करेंगे अगर आपका इंक्लिनेशन है उस तरीके से, तो आप उनको ऊपर रख सकते हैं। फिर अगर आपको क्राइम का बहुत ज़्यादा है तो कुछ लोग no comments on any state, but कुछ लोग कुछ पर्टिकुलर स्टेट्स को डालते हैं कि वहाँ पे न्यूज़ में ज़्यादा रहता है कि वहाँ पे क्राइम का इतना ज़्यादा फिगर है। तो अगर आपको क्राइम कंट्रोल के ऊपर है, अगर आप मोटिवेटेड हैं पुलिस की उस इमेज को लेके कि जो बॉलीवुड मूवीज़ में भी दिखाते हैं कि आप क्राइम को कंट्रोल कर रहे हैं, क्रिमिनल्स को पकड़ रहे हैं, उनको भाग के पकड़ रहे हैं, अगर आपका वो वाला इंक्लिनेशन है कि मेरे को क्राइम पे ज़्यादा फोकस करना है, तो आप उस हिसाब से स्टडी करके वो वाले स्टेट्स डाल सकते हैं। उसके बाद में आ, कुछ होते हैं कि आपको एक्सपोजर डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ का चाहिए, कि आपको वेरियस तरीके की पुलिसिंग देखने का मन है, तो आप यूटी वाला कैडर, एगमुट कैडर को डाल सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर आ, सारे यूटीज़ हैं including the capital of India. तो दिल्ली के अंदर फिर आप अंडमान में भी जा सकते हैं, आप लक्षद्वीप में जा सकते हैं, दादरा नगर हवेली में जा सकते हैं, आप पौंडीचेरी में जा सकते हैं, अरुणाचल में जा सकते हैं, तो आप अलग अलग जगह, जम्मू कश्मीर के अंदर जा सकते हैं। तो ये इसमें अलग तरीके के चैलेंजेस रहेंगे, तो एक्सपोजर वाइज बहुत ज़्यादा रहेगा। लेकिन फ्लिप साइड फिर वही आ जाता है कि आपके ट्रांसफ़र अलग अलग जगह पे रहेगा, तो क्या आप रेडी हैं फैमिली लाइफ उस तरीके का रखने का कि आपका एक स्टे, स्टेबल एक हाउस होल्ड नहीं हो पाए, आप फ्रीक्वेंटली ट्रांसफ़र होते रहेंगे और एरिया बहुत दूर दूर हो जाएगा। तो जैसे अगर आप एक स्टेट के अंदर रहते हैं तो आपका डिस्टेंस, अगर आपकी फैमिली एक जगह पे रहती है तो आपका डिस्टेंस फिर भी हो सकता है वीकेंड पे या वंस इन फिफ्टीन डेज आप अपनी फैमिली के पास में जा पाएँ, लेकिन अगर आप यूटी में रहते हैं तो आपका दूर दूर हो जाता है, तो वो डिस्टेंस बढ़ जाएगा। तो वो आप दिमाग में रख सकते हैं जब अपना प्रेफरेंस आप डाल रहे होते हैं।
फोर्थ थिंग आती है कि एलोकेट होने के बाद में भी आपको पता होना चाहिए कि क्या आ, आपका कैडर चेंज हो सकता है, नहीं हो सकता है। तो ऑर्डिनरीली कैडर चेंज नहीं होता है। जो आपको अलॉट होता है आपका थ्रू आउट द लाइफ आप उसी कैडर के ऑफिसर रहते हैं। आप बेशक डेपुटेशन वगैरह पे चले जाएं, आप सेंटर में जा सकते हैं, आप इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स पे डेपुटेशन पे जा सकते हैं, लेकिन आप अपने स्टेट कैडर में आपको आना पड़ता है कूलिंग ऑफ पीरियड के लिए, और आपका कैडर वो ही रहता है, आप उसी कैडर के ऑफिसर रहते हैं। तो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल कहीं ना कहीं जब आप कैडर के अंदर रहते हैं तो उसी स्टेट का रहेगा। और वैसे भी अगर आप डेपुटेशन पे भी जाते हैं तो स्टेट का से, स्टेट गवर्नमेंट का से आपके प्रोफेशनल जो भी प्रोजेक्ट्स होते हैं उसके ऊपर रहता है कहीं ना कहीं, तो वो चीज़ रहती है। तो आपका कैडर ऑर्डिनरीली चेंज नहीं होता है। चेंज किन किन हालातों में हो सकता है? एक होता है कि जब आपके जो स्पाउस होते हैं वो भी ऑल इंडिया सर्विस के अंदर हैं और वो दूसरे कैडर को बिलोंग करते हैं, तो ऐसे वाले सिनेरियो में क्या होता है कि आप अपने रिस्पेक्टिव स्पाउस के कैडर में जा सकते हैं, गिवन कि आपका वो होम कैडर ना हो। तो ये सरकार का पॉलिसी है कि आप शादी करके आप अपने होम कैडर में नहीं जा सकते। जैसे मेरा हरियाणा है, I am posted in Punjab, I was allocated Punjab as my cadre, तो मैं हरियाणा में शादी करके कभी भी नहीं जा सकती। तो ये एक है आ, मतलब एक कंडीशन है कि आप दूसरे कैडर में जा सकते हो given that cadre is not your home cadre after marrying somebody from all India service. ये एक होता है, सिर्फ ऑल इंडिया सर्विस के केस में आपका कैडर चेंज हो सकता है, किसी और सर्विस में नहीं होता, क्योंकि बाकी सब सर्विसेज सेंट्रल सर्विसेज में आते हैं, उनका कोई कैडर नहीं होता है, तो आप उनके साथ में अपना कैडर चेंज नहीं करा सकते। उसमें फिर आपको वर्कआउट करना होता है कि आपको अपने जो स्पाउस हैं उनके पोस्टिंग के साथ में, मतलब वो हो सकता है कि आपके एरिया में आ, क्योंकि उनके जोन्स होते हैं, किसी सर्विस में जोन होता है, किसी सर्विस के अलग अलग होते हैं, तो वो आप कैसे वर्कआउट करते हो, आ, जो भी आ, मतलब गिवन पॉलिसीज़ होते हैं उसके अंदर वर्कआउट आप कैसे करते हो आपको देखना होता है। बट ऑर्डिनरीली आप अपने आ, आपका कैडर चेंज नहीं होता है, होम कैडर में आप वापस नहीं जा सकते हो, आपको सिर्फ एलोकेट ही होना होता है अपना होम कैडर। अगर आपको खुद से अलॉट नहीं हुआ है तो आप होम कैडर में शादी करके किसी और रीज़न से नहीं जा सकते हो। तीसरा होता है डेपुटेशन, इंटर कैडर डेपुटेशन। तो इंटर कैडर डेपुटेशन में आप अपने होम कैडर में जा सकते हैं, लेकिन इंटर कैडर डेपुटेशन सिर्फ पाँच साल के लिए होता है, थ्री प्लस टू होता है वो, normally three years, then extend extension मिल सकती है दो साल के लिए, तो मैक्सिमम फाइव ईयर, तीन साल से पाँच साल के बीच में आप इंटर कैडर डेपुटेशन पे जा सकते हो।
लेकिन इंटर कैडर डेपुटेशन में फिर वही है कि स्टेट गवर्नमेंट का आपका से काफ़ी होता है, तो दोनों जो भी रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट्स होते हैं उनसे आपको एनओसी वगैरह लेना होता है, दैट्स अ प्रोसीजरल थिंग, वो आपको मिल जाता है। तो you can go on deputation to another cadre including your home cadre. तो खाली होम में नहीं, आप किसी भी कैडर में जा सकते हो इंक्लूडिंग योर होम कैडर पाँच साल के लिए, ये हो जाता है। फिर फिफ्थ आता है इसके अंदर एक और चीज़ आती है कि ऐसा भी सिनेरियो हो जाए कि आ, आ, जो स्पाउस है वो होम में है, दोनों के रिस्पेक्टिव स्पाउस, जैसे ए ऑफिसर नाम, officer A is posted in uh, for instance Rajasthan and that person belongs to uh, UP, उसका होम कैडर यूपी है, उसको अलॉट हुआ है राजस्थान। अब उसकी जिससे शादी होती है वो पोस्टेड uh, है यूपी में, लेकिन उसका होम कैडर है राजस्थान, तो ऐसे क्रिस क्रॉस वाला केस आ जाता है। ऐसे वाले केस में क्योंकि दोनों ही अपने होम कैडर में नहीं जा सकते, जो राजस्थान वाला है वो शादी करके यूपी नहीं जा सकता क्योंकि उसका होम कैडर यूपी हो जाता है, लाइकवाइज यूपी वाला राजस्थान नहीं आ सकता शादी करके क्योंकि उसका राजस्थान होम कैडर हो जाता है। तो ऐसे वाले सिनेरियो के लिए गवर्नमेंट का एक रूल है कि आपको थर्ड कैडर अलॉट हो सकता है। तो इसमें क्या होता है कि दोनों ही कैडर से एनओसी नहीं मिलेगा क्योंकि दोनों के होम कैडर वाला इशू अटक जाता है, तो आपको फिर ऑप्शंस दिए जाते हैं थर्ड कैडर के लिए। तो आप अपने तीन ऑप्शन दे सकते हैं एम एच ए को और डी ओ पी टी को कि आ, मेरे ये ये प्रीफ्रेंसेस हैं क्योंकि आप नहीं जा सकते अपने इन दो कैडर्स में, तो अपने प्रेफरेंसेस देते हैं। उन तीनों प्रेफरेंसेस में से एज पर द अवेलेबिलिटी सरकार आपको एडजस्ट कर देती है, तो आपको थर्ड कैडर अलॉट हो जाता है। दोनों ही कैडर्स जो होम हो जाते हैं वो हट जाते हैं, आपको कोई तीसरा ही कैडर अलॉट हो जाता है, तो ये हो जाता है। फिर उसके बाद में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस वगैरह वो तो है ही, वो सिक्योरिटी आपका कंसर्न हो जाता है या कुछ और, वो डिपेंडिंग ऑन द सर्कमस्टांसेस वो सरकार का होता है, वो चेंज जैसे भी होता है वो वेरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली कर किया जाता है, हुआ है कुछ केसेस में, बट वो वेरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस कि आपका सिक्योरिटी वाज थ्रेटेंड तो आपको वहाँ से मूव किया गया, you apply for it and then हो जाता है। उसमें कैसे सरकार करती है वो it depends on the circumstances, but मोटा मोटा ये पांच जो मैंने आपको बताए हैं कि आपका ऑर्डिनरीली चेंज नहीं होता है, आप होम में ऑर्डिनरी शादी करके भी नहीं जा सकते हैं, इंटर कैडर डेप्यूटेशन और आ, फिर आप जब आ, दूसरे कैडर्स में जाते हैं वो वाला, और आपका थर्ड कैडर वाला डेप्यूटेशन और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस वाला डेप्यूटेशन।
तो ये वाले होते हैं। और दूसरा मैंने आपको बताया कि जैसे आप अपना प्रेफरेंसेस भरते हैं कि आप अपना प्रेफरेंसेस किस तरीके से भरते हैं, किस तरीके से आपको सारे जोन्स में वन टू थ्री फोर करके डालना होता है। नो प्रेफरेंसेस अगर आप डालते हैं तो कैसे आपको अल्फ़ाबेटिकली अलॉट हो सकता है, और अगर आप, अ, अगर आप कुछ कार्डर्स को प्रेफरेंस देना चाहते हैं उसके अलावा आप किसी को नहीं देना चाहते वो भी आप कर सकते हैं। लेकिन आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी पड़ेगी, बहुत सोच समझ के अपना कार्डर भरना चाहिए, क्योंकि वंस एलोकेटेड आपका ऑर्डिनरीली कार्डर चेंज नहीं हो सकता। तो आप बहुत सोच समझ के पूरा स्टडी करके कि क्या उस जगह की प्रॉब्लम्स आपको मोटिवेट करती हैं उसमें काम करने के लिए, और आईएएस आईपीएस का बहुत अलग-अलग वर्क प्रोफाइल होता है, तो दोनों के ही कार्डर प्रेफरेंस आपके अलग-अलग होने चाहिए और मोस्ट प्रॉब्ली होंगे, क्योंकि बिल्कुल अलग तरीके से काम होता है उनका। आईएएस का बिल्कुल फोकस डेवलपमेंट, पब्लिक पॉलिसीज़ को, गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं उनको इम्प्लीमेंट करना, पुलिस का डिफरेंट तरीके का होता है। तो आप अपने दोनों के दोनों का जो प्रेफरेंसेस है वो थोड़ा सा उसमें सोच समझ के भरेगा, क्योंकि इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो बेसिकली कार्डर के पॉलिसीज़ में यही सारी चीज़ें आती हैं। तो आप अगर आपके कोई और डाउट्स होते हैं तो आप अपने कमेंट्स वगैरह में बता सकते हैं, ताकि आ, आगे कोई और सेशन होता है तो उसमें आपके डाउट्स टेकअप किए जा सके। बट मोटा मोटा I have covered all the thing related to cadre. Thank you so much. जय हिंद।